सनातन धर्म में किसी बच्चे के जन्म पर सबसे पहले उसका जन्म नक्षत्र देखा जाता है। अगर बच्चे के जन्म मूल नक्षत्र में हुआ होता है तो कई स्थितियों में यह शुभ नहीं माना जाता है। इसके अलावा अगर बच्चे का जन्म मूल नक्षत्र में हुआ है तो फिर पिता का उस बच्चे का मुंह देखना भी शुभ नहीं माना जाता है। ऐसा क्यों होता है, इसके बारे में आज हम आपको जानकारी देंगे। दरअसल इसके पीछे कई मान्यताएं हैं। आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से मूल नक्षत्र से जुड़ी खास बातें बताने जा रहे हैं। तो चलिए जानते हैं मूल नक्षत्र कौन से होते हैं और अगर किसी बच्चे का जन्म मूल नक्षत्र में हो तो क्या करना चाहिए। सबसे पहले हम जानते हैं कि नक्षत्र होता क्या है। ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक आकाश में स्थित तारों के समूह को नक्षत्र कहा जाता है, जिनकी कुल संख्या 27 है, जिनमें से कुछ शुभ माने जाते हैं और कुछ अशुभ माने जाते हैं। जब चंद्रमा पृथ्वी का चक्कर लगाता है तो इन नक्षत्रों के बीच से होकर गुजरता है। ऐसे में जब भी किसी बच्चे का जन्म होता है तो उस समय चंद्रमा जिस नक्षत्र में होता है वही उस बच्चे का जन्म नक्षत्र होता है। ऐसे में उस बच्चे पर इस नक्षत्र का शुभ और अशुभ दोनों ही तरह का प्रभाव जीवन भर देखा जाता है। अब प्रश्न उठता है कि पिता मूल में जन्मे हुए बच्चों का मुख क्यों नहीं देखते हैं। तो चलिए हम जानते हैं कि पिता बच्चे का मुंह क्यों नहीं देखता है। अगर किसी बच्चे का जन्म मूल नक्षत्र में होता है तो पिता को उस बच्चे का मुख नहीं देखना चाहिए। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ऐसा करने से भविष्य में उसे या उसके किसी परिजन को परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। हालांकि यह बात पूरी तरह से बच्चे की कुंडली पर निर्भर करती है। ऐसे में अगर बच्चे की कुंडली में ग्रहों की स्थिति अनुकूल हो तो चिंता करने की जरूरत नहीं होती, लेकिन अगली बार जब भी बच्चे का जन्म नक्षत्र आए तो मूल की शांति ज़रूर करवानी चाहिए। वैसे ये मूल की शांति बच्चे के जन्म के 27वें दिन होती है। अब हम जानते हैं कि कैसा होता है मूल नक्षत्र में जन्मे हुए बच्चों का नेचर यानी कि स्वभाव। मूल नक्षत्र के स्वामी केतु और राशि स्वामी गुरु है। ऐसे में इस नक्षत्र में जन्मे बच्चों पर इन दोनों ग्रहों का प्रभाव जीवन भर बना रहता है। मूल नक्षत्र में जन्मे बच्चों की कुंडली में ग्रहों की स्थिति शुभ हो तो ऐसे बच्चे बहुत ही तेजस्वी होते हैं और जीवन के क्षेत्र में सफलता प्राप्त करते रहते हैं। इसके अलावा शुभ प्रभाव होने पर मूल नक्षत्र में जन्मे बच्चे कार्यकुशल और अच्छे वक्ता भी होते हैं। ऐसे बच्चों का खोजी स्वभाव इन इन्हें अन्य लोगों से विशेष बनाता है, यानी कि ये बच्चे बहुत ही खोजी स्वभाव के होते हैं। अगर मूल नक्षत्र में जन्मे बच्चे की कुंडली में ग्रहों की स्थिति ठीक ना हो तो उसकी सेहत पर इसका बहुत ही बुरा असर पड़ता है, जिससे वो क्रोधी होते हैं और ईर्ष्यालु स्वभाव के भी हो जाते हैं। तो दोस्तों, आपको मेरी ये जानकारी कैसी लगी ये कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताइएगा और मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं अगली नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।